भारत में कुछ लोगों और संगठनों द्वारा चलाये जा रहे हिजाब विवाद को अंतर राश्री एजंडा बनाने का खेल खेला जा रहा है पाकिस्तान जैसे ही इस मुद्दे पर कुदा ये साफ हो गया कि ये सब कुछ एक स्क्रिप्ट के मुताबिक चलाया जा रहा है लेकिन अब जो खबर हम आपको बताने जा रहे हैं उसे सुनकर कोई बच्चा भी बता सकता है कि कैसे हिजाब के नाम पर एक खतरनाक एजंडा चलाया जा रहा है अब इस पूरे विवाद में तालीबान की एंट्री हो गई है तालीबान ने भारत में चलाये जा रहे इस खतरनाक खेल का समर्थन किया है इसलामिक कटरपंथी अपने फायदे के लिए इसे इस्तमाल करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं वैसे आपको बता दे कि इस मुद्दे पर तालीबान की एंट्री होते ही भारत में पैदा हुए नए नए हिजाब एक्सपर्ट्स की पॉल खोल दी है भारत में जो लोग इस मुद्दे को अधिकार से जोड़ कर मामले को भटकाना चाहते थे अब उनके छुपे हुए एजेंडा को तालीबान ने सामने ला दिया है तालीबान के प्रवक्ता ने ट्वीट करते हुए करनाटक की इस लड़की का फोटो शेयर किया और लिखा भारतिये मुस्लिम लड़कियों के संघर्ष से पता चलता है कि हिजाब एक अरब, इरानी, मिस्र या पाकिस्तानी संस्कृती नहीं है बलकि एक इसलामी मूल्य है जिसके लिए दुनिया भर में मुस्लिम लड़कियां विशेश रूप से सेक्यूलर दुनिया में विभिन तरीकों से बलीदान करती है और अपने धार्मिक मूल्यों की रक्षा करती है आपको याद दिला दे कि ये वही तालिबान है जिसने अफगानिस्तान में ऐसे कट्टर शरिया कानून लागू कर रखे हैं जिनकी वजह से मुस्लिम लड़कियों और महिलाओं की जिंदगी बरबाद हो गई है तालिबान किस तरह से महिलाओं और बच्चियों का शोशण करता है वो किसी से छिपा नहीं है ये साफ है कि इस मुद्दे की आग को ये सभी कट्टर इसलामिक मुल्क हवा देने की कोशिश कर रहे हैं और इस खतरनाक खेल में भारत के कई फरजी बुद्धी जीवी उनका साथ दे रहे हैं